प्रशाष्के संस्ताय पढ़ लिया था विबिन प्रकार के उद्योग केंद्र और इस्ताहिया भोगोलिक बतावरण योँ प्रापरतिक साधन यह हम पढ़ चुकेंगे आज हम पढ़ेंगे एथिहासिक साधन आज हम पढ़ेंगे फिप्तू एथिहासिक एथिहासिक साधन एथिहासिक साधन एथिहासिक साधन से ताच एतिहासिक इस्तान से जाज पर है जहां विद्याले इस्तिते यदि उसी शेत्र विशेश में कोई एतिहासिक इस्तान है तो चात्रों को उसे आवश्य दिखाना चाहिए उसे इतिहासिक इस्तान को दिखाना चाहिए याने कि जिस फ्रकार प्रतेक्ष से दिया हुआ गया जाए उस एथियासिक इमारत के बारे में जो ग्यान प्रतेक्ष रूप से दिया जाएगा वो बालकों के मस्तिश्क में इस्ताई रहेगा यानि कि जो यान वो किसी एधियासिक इस्तल को देखकर प्रतेक्ष रूप में तो वो यान बालकों के दिमाग में इस्ताई रूप से इस्ठिद रहता है बालक सीखने में रुची लेते हैं यानि कि उस इस्तान के विबिन भागों को देखने में बालक रुची लेते हैं और साथ में सुक्ष्मा बातों को यानि कि छोटी से छोटी बातों को समझने में समर्थ होते हैं समझने की शम्ता का उनमें विकास होता है इसके अतरिक्त बालकों को इस बात का भी जान होता है कि उनके इस्तानी शेत्र में रास्ती इतियास के लिए क्या योग, क्या देन प्रदान किये कहने का मतलब है कि उनके जो बालकों की रूची जागरत होती है बालक की शम्ताव विक्सित तो होती है लेकिन साथ में बालकों को इस बात का भी ग्यान होता है या इस ग्यान से भी बालक रोबरों हो जाते हैं कि उनके इस्तानी शेत्र में रास्ति इत्यास के लिए किस प्रकार की देर प्रधान की गई है इस प्रकार की देर यानि किस प्रकार की देर एत्यासिक इस्तान की रोप में एत्यासिक इमारत के रोप में उनके इस्तानी शेत्र विशेष में है इस्तान ये एतियासिक इस्तानों के अतिरिक्त, अन्नी शेत्रों के एतियासिक इस्तानों को भी दिखाने का यता संभाव शेक्षिक यात्राओं, शेक्षिक छोटी-छोटी जो यात्राओं होती है, या छोटी-छोटी जो टूर होती है, उन टूर्स को आयोधित करना एत्यासिक इस्तानों को देखने के लिए नेक्स्ट है संग्राले शिक्स है संग्राले संग्राले सिक्स पॉइंट है संग्राले संग्राले से ताट पर एसी एसा इस्तान जहाँ पर पुरानी चीजे पुरा तात्विक चीजे पुरा तात्विक कीजों को संग्रह करके रखा जाता है यानि कि पुराने चीजों को संग्रह करके और उसके एधिहास को बताने के लिए उसके एधिहास को जानने के लिए उसका संग्रह करके रखा जाता है तो संग्राले से तात्वरे संग्राले में समाज के संग्राले में समाज के अतीत का एवं बर्तमान का प्रत्यक्ष दिखदर्शन होता है संग्राले में समाज के अतीत का और समाज के बर्तमान का प्रत्यक्ष रुप से दिखदर्शन होता है प्रत्यक्ष रुप से हम उन चीजों को देखते हैं संग्राले में चात्रों को समाज के बदलते हुए चात्रों को समाज के बदलते हुए सोरूप से परिचित करवाने के लिए यानि कि चात्रों को समाज का जो सोरूप बदल रहा है जो बदलता हुआ सोरूप है उससे परिचित करवाने के लिए उसका ज्यान पृदान करने के लिए संग्राले का निरिक्षन करवाना चाहिए किसका निरिक्षन करवाना चाहिए संग्राले का निरिक्षन करवाना चाहिए ताकि चात्र समाज की वर्तमान और अतीत अतीत दोनों को दोनों का प्रतिश रूप से दर्शन कर सके दोनों को प्रतेश रूप से समझ सके साथ में संग्राले में ले जाकर बालकों को विबिन प्रकार की संग्राले में ले जाकर बालकों को विबिन प्रकार की कलाओं के बारे में बिन बिन यानि विबिन प्रकार के नमूलों के बारे में यानि कि संग्रहले में लेजाकर बालुकों को समाज की अती तता समाद की वर्तमान का तो प्रतिक शुरुक से दिकतर्शन करवाना ही चाहिए लेकिन साथ में उनको विबिन प्रकार के कलाओं का और विबिन प्रकार के नमूनों एवं उनके विशेश्टाओं का ज्यान भी करवाना चाहिए जिसे उनका तुलनात्मक अध्यन यानि कि बालक या छात्र तुलनात्मक अध्यन करके उनकी विशे में विश्तर्त ग्यान प्राप्त कर सके बालक अपने विशे में तुलनात्मक अध्यन प्राप्त करके और ग्यान प्राप्त कर सके तुलनात्मक अध्यन इस प्रकार से करें कि जब उनको संग्राले में समाज के अतीत और बर्दमान का प्रतिक्ष रुख से दिखदर्शन करेंगे तो उनको तुलनात्मक यानि कि दोनों में तुलना करके वो तुलना करके अपने विशे में विश्टत रूप से अध्यन प्रतिक्ष रूप से प्राप्त कर सकते हैं साथ में निरिच्छन से बालकों का यानि कि संग्राले का निरिच्छन करने से बालकों में अपने रास्टर की शैष्टम कलाकृतियों का यानि कि अपने रास्टर में कौन सी शर्ष्टम कलाकृतियां हैं ये वो महत्पूर वस्तुएं हैं इसका भी गोरों की भाउना उन्में उत्पन होती हैं कि मेरे समाज में या मेरे राश्टर में इस प्रकार के संग्राले में ऐसी वस्तों रख्य हुई है जो देखने लाएगी नेज़ सेविन है सामाजिक संस्ता है सामाजिक संस्ता है सामाजिक संस्ता है समाजिक संस्ताओं से तातपर हैं कि समाजिक संस्ताओं के अंतरगर्द बे संस्ताओं आती हैं जो समाज के धाचे के निर्माण में सायक होती है समाज के धाचे का निर्माण करती है और समाज के धाचे का निर्माण करके उसमें सयोग प्रदान करती है उसमें साहता प्रदान करती है वो सामाजिक संस्ताओं के अंतरगर आते हैं जैसे परिवार है, संपती, सामाजिक रिती रिवाच और परंपरा ये सामाजिक संस्ताओं के अंतरगरदा नहीं चात्रों को इन संस्ताओं का वेवारिक ज्यान प्रधान करने के लिए उन्हें समुदाय में ले जाना चाहिए उन्हें विबिन प्रकार की सामाजिक संस्ताओं में ले जाना चाहिए विबिन प्रकार के सामाजिक समुदायों में ले जाना चाहिए ताकि छातर अलग-अलग समुदाय का अलग-अलग समुदाय से ज्यान प्राप्त कर सके वहां ले जाने पर यानि कि वहां इन बालकों को ले जाने में ले जाने में ले जाने से यानि कि सामाजिक संस्ताओं के समुदाय में जब बालकों को ले जाया जाता है तो बालक उसमें रूची लेती हैं बालक के ग्यान में विकास होता है याने के बालक अलग-अलग समुदाय के बारे में जानने में रूची लेते हैं और अलग-अलग समुदाय के बारे में ग्यान प्राप्त करने में अपने ग्यान का विकास करते हैं हमारे समुदाए में पित्र प्रदान एवा मात्र प्रदान परिवारों का प्रचलन है यानि कि जो हमारे समुदाए हैं उनमें पित्र प्रदान और मात्र प्रदान दोनों परिवारों का प्रचलन है या संयुत परिवारप्रता या वेक्तिकत परिवारप्रता को घ्रण किया जा रहा है आज जो परतमान में हैं संयुत परिवारप्रता तो समापतो चुकी है केवल आज वेक्तिकत परिवारप्रता को घ्रण किया जा रहा है वेक्तिक परिवारप्रथा आज ज्यादा प्रचलन नहीं तो बालुपों को सामाजिक संस्ताओं का भी ज्यान करवाना चाहिए ताकि वो विविन प्रकार के सामाजिक समुदायों को देखकर प्रतिक शुरूप में उनका उलोका निरिक्षन करके उनसे ज्यान क्राप्त कर सकें और उनके रहन सेन को, उनके लितिरी बाच को, उनके परंपराओं को, आदि को बहुत जान सकें नेक्स्ट है, एड़ है, विशिष्ट वेक्तियों एवम विशिष्ट वेक्तियों एवम विशिष्ट वेक्तियों एवम विशे से जोके विशे से जोके व्यक्षान विशे से जोके व्यक्षान एवम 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 विशे से जोके व्यक्षान ए विशिष्ट व्यक्तियों एवं विशिष्ट व्यक्तियों के व्यक्यान एवं प्रयोगात्मक प्रदेशन से ताथ पर इये कि समाज के आदर्षों, समाज के सिद्धान्तों एवं विचारधाराओं से आउगत करवाने के लिए विशिष्ट वेक्तियों एवं विशिष्ट जन्नायों के व्याख्यान सुनने के अउसर प्रधान किये जाते वेक्तियों को केने का मतलब है कि सामाजिक आदर्शों को, सिध्धान्तों को और विचारधाराओं को चात्रों को अवगत करवाने के लिए विशिष्ट व्यक्तियों एवं विशिष्ट के व्यक्षान सुनने के अउसर प्रदान किये चाहें साथ में विशिष्ट व्यक्ञानिको एवं कलाकारों के प्रयोगात्मः प्रद kızन द्वारा विशिष्ट वेग्यानिकों एवं कलाकारों के प्रयोग आत्मक प्रदशन द्वारा विध्यार्टियों के ज्यान को सार गर्वित बनाने के लिए विध्यार्टियों के ज्यान को विक्षिक करने के लिए और वेग्यानिकों से पदिचित होने के लिए वेग्यानिकों के के लिए उनको प्रतेश रूप से ज्यान प्रधान करना चाहिए उनको व्यक्यान सुनने के अउसर देने चाहिए व्यक्तियों जन्नायों के जो जन्नायों के व्यक्यान सुनने के अउसर उनको प्रधान किये जाने चाहिए यह आपके बन से लेकर एड तक के पॉइंट कम्प